Guys, welcome to my channel learn psychology. मैं हूं शार्दुल। दोस्तों, हमने अभी इसके पहले दो वीडियो अपलोड किए जिसमें हमने देखा कि बुद्धि परीक्षण का विकास कैसे हुआ, इसके अलावा बुद्धि परीक्षण से क्या तात्पर्य था, मानसिक आयु, वास्तविक आयु, बुद्धि लब्धि और बुद्धि लब्धि के आधार पर व्यक्तियों के वर्गीकरण के बारे में हमने पढ़ा। अब हम आगे चर्चा करेंगे बुद्धि परीक्षणों के प्रकार की। ठीक है, बुद्धि परीक्षणों का निर्माण विभिन्न स्थितियों, विषय वस्तु आदि को ध्यान में रखकर किया जाता है। जैसे बुद्धि परीक्षण का प्रशासन या उपयोग व्यक्तिगत तौर पर या सामूहिक तौर पर करना है या इसका उपयोग पढ़े लिखे या अनपढ़ लोगों पे करना है, तो ऐसी स्थितियों में अलग अलग प्रकार के परीक्षण का उपयोग होता है। इन सब बातों के आधार पर हम बुद्धि परीक्षणों को मुख्य रूप से चार भाग में बांटते हैं। पहला रहता है प्रशासन प्रक्रिया के आधार पर। इस प्रकार के बुद्धि परीक्षणों को प्रशासनिक प्रक्रिया के आधार पर दो भागों में बांटा जाता है। ऐसे परीक्षण जिनका उपयोग एक समय में केवल एक ही व्यक्ति का परीक्षण करने में किया जाता है, मतलब व्यक्तिगत रूप से उसको काम में लाया जाता है, व्यक्तिगत या व्यक्तित्व परीक्षण कहलाते हैं। जिस बुद्धि परीक्षण से जब एक समय में कई व्यक्तियों का हम एक साथ बुद्धि परीक्षण करते हैं तो उसे सामूहिक बुद्धि परीक्षण कहा जाता है। मतलब प्रशासन प्रक्रिया के अनुसार इस प्रकार के बुद्धि परीक्षण को दो भागों में रखा जाता है। पहला है व्यक्तिगत बुद्धि परीक्षण, इंडिविजुअल इंटेलिजेंस टेस्ट, और दूसरा है सामूहिक बुद्धि परीक्षण यानी ग्रुप इंटेलिजेंस टेस्ट। दूसरा आता है भाषा और विषय वस्तु के आधार पर। इन परीक्षणों को भी दो उपवर्गों में विभाजित कर सकते हैं। पहला शाब्दिक बुद्धि परीक्षण यानी वर्बल इंटेलिजेंस टेस्ट और दूसरा है अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण यानी नॉन वर्बल इंटेलिजेंस टेस्ट। शाब्दिक बुद्धि परीक्षणों में शब्दों या भाषा का प्रयोग किया जाता है, मतलब पढ़े लिखे लोगों पे ये परीक्षण उपयोगी है। जबकि अशाब्दिक बुद्धि परीक्षणों में भाषा की जगह संकेत, चित्र, आकृति और चिन्हों का प्रयोग किया जाता है। इस प्रकार के परीक्षण अनपढ़ लोग जो पढ़ लिख नहीं सकते वैसे लोगों के लिए उपयोगी होता है जो किसी विशेष भाषा को नहीं जानते। तीसरा आता है योग्यता मापन के आधार पर। ये परीक्षण भी दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है सामान्य योग्यताएं परीक्षण यानी जनरल एबिलिटीज टेस्ट और दूसरा होता है विशेष मानसिक योग्यताएं परीक्षण यानी स्पेशल मेंटल एबिलिटीज टेस्ट। प्रथम जो पहला प्रकार के परीक्षणों द्वारा व्यक्ति की सामान्य मानसिक योग्यताएं मापी जाती हैं, जबकि दूसरे प्रकार के जो परीक्षण है उसके द्वारा व्यक्ति की विशेष मानसिक योग्यताएं नापी जाती हैं। फिर आता है परीक्षण के रूप के आधार पर। बुद्धि परीक्षणों को रूप के आधार पर भी दो भागों में बांटा जा सकता है। पहला है गति बुद्धि परीक्षण, दूसरा है शक्ति बुद्धि परीक्षण। जिन परीक्षणों में निश्चित समय अवधि में कुछ निश्चित प्रश्नों को हल करना होता है, ऐसे परीक्षणों को गति बुद्धि परीक्षण कहते हैं। जिन परीक्षणों में प्रश्नों को सरलतम से कठिनतम स्तर में रखा जाता है, ऐसे परीक्षणों को शक्ति बुद्धि परीक्षण कहते हैं।
कई मनोवैज्ञानिकों ने बुद्धि परीक्षणों को दो प्रमुख भागों में भी बांटा है। पहला है शाब्दिक और दूसरा है अशाब्दिक, मतलब वर्बल और नॉन वर्बल इंटेलिजेंस टेस्ट। इन दोनों प्रकार के बुद्धि परीक्षणों में व्यक्तिगत और सामूहिक परीक्षणों को सम्मिलित किया गया है। मतलब शाब्दिक बुद्धि परीक्षण दो प्रकार के हैं, व्यक्तिगत शाब्दिक बुद्धि परीक्षण और सामूहिक शाब्दिक बुद्धि परीक्षण। इसी प्रकार अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण भी दो प्रकार के हुए, व्यक्तिगत अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण और सामूहिक अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण। अब हम इन वर्गों में आने वाले मुख्य परीक्षणों के बारे में जानेंगे। अब देखते हैं शाब्दिक बुद्धि परीक्षण क्या है। जैसा कि हमने पहले देखा कि शाब्दिक बुद्धि परीक्षणों को भी दो भागों में बांटते हैं, एक होता है व्यक्तिगत और दूसरा होता है सामूहिक बुद्धि परीक्षण। इन वर्गों में आने वाले मुख्य परीक्षण इस प्रकार से हैं। व्यक्तिगत शाब्दिक बुद्धि परीक्षण। व्यक्तिगत शाब्दिक बुद्धि परीक्षणों में शब्दों या भाषा का प्रयोग होता है। इन परीक्षणों में प्रश्नों के कई समूह होते हैं। इन प्रश्नों को पढ़कर व्यक्ति को मौखिक या लिखित रूप से उत्तर देना होता है। चूंकि इन परीक्षण एक ही समय में एक ही व्यक्ति पर किया जा सकता है, इसलिए इनको व्यक्तिगत शाब्दिक बुद्धि परीक्षण कहते हैं। इस प्रकार के परीक्षणों का प्रशासन केवल पढ़े लिखे लोगों पर ही हो सकता है। बिने साइमन के बुद्धि परीक्षण और इनके संशोधन और रूपांतरण इसी वर्ग में आते हैं। इसके अतिरिक्त टर्मन स्टैनफोर्ड का परीक्षण, रेशलर की बुद्धि मापनी आदि इसी वर्ग में आते हैं। फिर आता है शाब्दिक बुद्धि परीक्षण। व्यक्तिगत शाब्दिक बुद्धि परीक्षण एक बार में एक ही व्यक्ति पर किया जाता है। अधिक संख्या पे अगर व्यक्ति हो तो ये परीक्षण करने में बहुत समय लग जाएगा और परिणाम भी दोषपूर्ण आएंगे। इसलिए दोष को दूर करने के लिए और समय को बचाने के लिए सामूहिक शाब्दिक बुद्धि परीक्षण का निर्माण किया गया। इस प्रकार के बुद्धि परीक्षणों द्वारा एक साथ कई व्यक्तियों का बुद्धि परीक्षण किया जा सकता है। इस परीक्षण का सबसे पहले निर्माण प्रथम विश्व युद्ध के समय अमेरिका में हुआ। सेना में अधिकारी वर्ग की भर्ती के लिए शाब्दिक सामूहिक बुद्धि परीक्षण तैयार किए गए। इन परीक्षणों को अल्फा परीक्षण, आर्मी अल्फा परीक्षण कहा गया। अमेरिका के बाद कई देश में इस प्रकार के परीक्षणों का निर्माण हुआ। भारत में भी इस प्रकार के परीक्षणों का निर्माण हुआ, जिनमें जलोटा और जोशी के समूह बुद्धि परीक्षण प्रसिद्ध हुए। फिर आता है अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण। अशाब्दिक बुद्धि परीक्षणों में को भी शाब्दिक बुद्धि परीक्षणों की तरह दो भागों में बांटा गया है। पहला व्यक्तिगत अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण और दूसरा सामूहिक अशाब्दिक बुद्धि परीक्षण। इस प्रकार के परीक्षणों में शब्दों या भाषा का प्रयोग नहीं होता है, इसकी जगह पे संकेत, चिन्ह, आकृति का प्रयोग होता है। मतलब इसमें भाषा या पुस्तकी ज्ञान का कम से कम प्रयोग होता है। इस प्रकार का परीक्षणों को निष्पादन बुद्धि परीक्षण भी कहा जाता है। इस प्रकार के परीक्षणों के निष्पादन को बुद्धि परीक्षण भी कहा जाता है, परफॉर्मेंस इंटेलिजेंस टेस्ट, क्योंकि हम परफॉर्म कर रहे होते हैं। इस प्रकार का परीक्षण एक बार में एक व्यक्ति पर ही किया जाता है। इस प्रकार के वर्ग के परीक्षणों में कुछ मुख्य परीक्षण निम्नलिखित हैं। कोह ब्लॉक आकृति परीक्षण, अलेक्जेंडर का पास अलोंग परीक्षण, पिंटर पैटरसन बुद्धि परीक्षण, आकार फलक परीक्षण, रेवेन्स प्रोग्रेसिव मैट्रिक्स, चित्र पूर्ति परीक्षण, भाटिया निष्पादन परीक्षण। समूह अशाब्दिक परीक्षण। इस प्रकार के परीक्षणों में शब्दों और भाषा का प्रयोग नहीं होता है या फिर बहुत ही कम मात्रा में होता है। इनका परीक्षण एक साथ कई लोगों पे किया जा सकता है। सर्वप्रथम इस प्रकार के परीक्षणों का निर्माण प्रथम विश्व युद्ध के समय अमेरिका में हुआ, जब सेना में कम पढ़े लिखे और अनपढ़ या विदेशी लोगों की भर्ती की जाने लगी। इस परीक्षण को आर्मी बीटा परीक्षण का नाम दिया गया। दूसरे विश्व युद्ध के समय आर्मी बीटा परीक्षण की तरह एक और परीक्षण तैयार हुआ, जिसे आर्मी जनरल क्लासिफिकेशन परीक्षण का नाम दिया गया। इसी प्रकार एक अन्य परीक्षण सेना के लिए तैयार किया गया, जिसे आर्म्ड फोर्सेस क्वालिफिकेशन परीक्षण कहते हैं। इस प्रकार परीक्षणों का प्रशासन एक ही समय में कई लोगों पर हो जाने से समय की बचत होती है और एरर भी नहीं आती, दोषपूर्ण भी नहीं होती। अधिकांश ऐसे परीक्षण को किसी सेना भर्ती या रिक्रूटिंग करते समय प्रयोग में लाया जाता है। बुद्धि परीक्षण के उपयोग क्या हैं? बुद्धि परीक्षणों का उपयोग जीवन के हर क्षेत्र में होता है। जिस जिस क्षेत्र में मानव कार्यरत है उस उस क्षेत्र में बुद्धि परीक्षण का उपयोग अवश्य ही होता है, जरूर होता है। हम अगर शॉर्ट में कुछ विशेष क्षेत्रों का उल्लेख करें तो जहां बुद्धि परीक्षण का उपयोग होता है, पहला है मानसिक योग्यता को ज्ञात करने के लिए। बुद्धि परीक्षणों के आधार पर ही हम किसी व्यक्ति या किसी बालक की मानसिक योग्यता को ज्ञात कर सकते हैं और उसकी मानसिक योग्यता के आधार पर उसको कार्य सौंपा जा सकता है। मानसिक योग्यता और बुद्धि लब्धि के आधार पर बालकों और व्यक्तियों का वर्गीकरण किया जा सकता है। कक्षा में प्रवेश के लिए विद्यार्थियों के प्रवेश के समय विद्यालयों में बालकों का बुद्धि परीक्षण किया जाता है और बुद्धि लब्धि प्राप्त करते उनके स्तर के अनुरूप उचित कक्षा में उनको प्रवेश दिया जाता है, जिससे वे अपने बुद्धि स्तर के पाठ्यक्रम को सुचारू रूप से अध्ययन कर सकें। फिर है शिक्षा का क्षेत्र। बुद्धि परीक्षणों को व्यापक उपयोग इन बुद्धि परीक्षणों का व्यापक उपयोग शिक्षा जगत में होता है। बालकों के प्रवेश में, उसका विषय निर्धारण में, पाठ्यक्रम और विषयों के चयन करने में, प्रतिभाशाली और बौद्धिक दुर्बल छात्रों का पता लगाने में, अपराधी प्रवृत्ति वाले छात्रों का पता लगाने में और इस तरह से और भी। बुद्धि परीक्षणों का उपयोग बहुत ही ज़रूरी है, बहुत ही महत्वपूर्ण है। इनके अतिरिक्त छात्रों की बौद्धिक क्षमताओं का पता लगाने, छात्रों का व्यावसायिक और शैक्षिक निर्देशन प्रदान करने के लिए और उनके व्यक्तित्व को समझने के लिए भी बुद्धि परीक्षण बहुत ही उपयोगी होता है। फिर है व्यक्तिगत भिन्नता के अध्ययन के लिए। व्यक्तियों में व्यक्तिगत भिन्नता का सही ज्ञान व्यक्ति के मानसिक गुणों और बुद्धि लब्धि के आधार पर संभव है। बुद्धि लब्धि और मानसिक योग्यताएं बुद्धि परीक्षणों से ही ज्ञात की जाती हैं। फिर है व्यावसायिक उपयोग। बुद्धि परीक्षणों का उपयोग सबसे ज़्यादा शिक्षा जगत में भी होता है, परंतु व्यवसाय जगत में भी इसका उपयोग कम नहीं है। व्यवसाय के अनुरूप व्यक्ति की योग्यताएं और क्षमताओं को ज्ञात किया जा सकता है। अधिकारियों और कर्मचारियों के चयन करने में भी इन परीक्षणों का बहुत उपयोग किया जाता है। इसके अलावा कर्मचारियों का उनकी योग्यता के अनुसार अलग अलग वर्गों में वर्गीकृत करने में और कर्मचारियों में आपसी उचित संबंध बनाए रखने में भी इन परीक्षणों का उपयोग होता है। सिक्स्थ है निदान और चिकित्सा में भी ये उपयोगी है। बुद्धि परीक्षणों का उपयोग चिकित्सा क्षेत्र में भी होता है। असामान्य बालकों और मंद बुद्धि बालकों की बुद्धि लब्धि ज्ञात करने और उनके असामान्य व्यवहार के निदान में ये परीक्षण उपयोगी हैं। सीखने की समस्याओं और भूलने की समस्याओं के निदान के लिए भी ये जो परीक्षण होते हैं उपयोगी होते हैं। सातवां सेना में उपयोग। जैसा कि हम पहले भी चर्चा कर चुके हैं, सेना के कर्मचारियों और अधिकारों के चयन में ये परीक्षण बहुत उपयोगी होता है। सेना कर्मचारी की पदोन्नति, ट्रांसफर के लिए, प्रमोशंस के लिए, वर्गीकरण आदि में भी ये परीक्षण बहुत ही महत्वपूर्ण होते हैं। पूर्व में प्रथम विश्व युद्ध और द्वितीय विश्व युद्ध में बुद्धि परीक्षणों का उपयोग व्यापक रूप से हुआ है। वर्तमान में भी इन परीक्षण का उपयोग सेना के विभिन्न विभागों के कर्मचारी के चयन के लिए किया जाता है। आठवें कर्मचारी चयन में, ये कर्मचारी चयन में भी इन परीक्षण का उपयोग होता है। आजकल प्रायः सभी विभागों में कर्मचारी का चयन मनोवैज्ञानिक परीक्षणों से होता है, जिसमें बुद्धि परीक्षणों का विशेष योगदान होता है। अभी रेलवे की वैकेंसी निकली है, उसमें आपने देखा होगा लोको पायलट में मनोवैज्ञानिक परीक्षण साइको टेस्ट रखा गया है। ASM जो असिस्टेंट स्टेशन मास्टर की पोस्ट है उसके लिए भी मनोवैज्ञानिक परीक्षण होता है। बुद्धि के आधार पर कर्मचारियों का विभिन्न पदों पर चयन किया जाता है। नौवां है अनुसंधानिक उपयोग। बुद्धि परीक्षणों का उपयोग अनुसंधानिक कार्यों में बहुत इंपॉर्टेंट है। शैक्षिक, मनोवैज्ञानिक और सामाजिक अनुसंधानों के लिए आंकड़ों को एकत्र करने के लिए इन परीक्षणों का व्यापक उपयोग होता है। और 10वां व्यवहारिक उपयोग, व्यक्ति की दिन प्रतिदिन की व्यवहारिक समस्याओं के निदान के लिए उनकी मानसिक योग्यता के अध्ययन में भी बुद्धि परीक्षण बहुत उपयोगी है। फिर आता है बुद्धि का मापन।
बुद्धि मापन के लिए मनोवैज्ञानिक ने कई प्रकार के परीक्षण का निर्माण किया। बुद्धि परीक्षण का उद्देश्य अलग अलग स्थितियों में और स्तरों पर बुद्धि का मापन करना होता है। शाब्दिक और अशाब्दिक परीक्षण क्रमशः पढ़े लिखे लोगों पर और अनपढ़ लोगों पर विशेष रूप से किए जाते हैं, जो कि भाषा को नहीं जानते, भाषा से अनभिज्ञ यानी भाषा को नहीं जानते। इस तरह इनका उपयोग या प्रशासन व्यक्तिगत रूप से है या सामूहिक रूप से, उसके अनुसार परीक्षणों का चयन किया जाता है। किसी भी प्रकार के परीक्षण का प्रशासन करने के लिए कुछ बातें ध्यान में रखना जरूरी होती हैं, जैसे कि सही स्थान का चुनाव, मतलब परीक्षण के लिए प्रयोगशाला का ही चुनाव किया जाए, ऐसी जगह कुछ जगह का चुनाव किया जाए जहाँ पे वो निर्विघ्न मतलब बिना किसी बाधा के संपन्न हो सके। परीक्षण प्रारंभ करने के पूर्व परीक्षणकर्ता ये सुनिश्चित कर ले कि परीक्षण के लिए संपूर्ण सामग्री उसके पास है। परीक्षणकर्ता परीक्षण कार्य में दक्ष होना चाहिए। परीक्षणकर्ता प्रयोज्य से सौहार्दपूर्ण संबंध स्थापित करना चाहिए और उसे शांतिपूर्वक परीक्षण की समस्याओं को हल करने को कहना चाहिए। परीक्षण कर्ता यानी परीक्षक ये सुनिश्चित करे कि उसे कौन सा परीक्षण करना है, शाब्दिक या अशाब्दिक, व्यक्तिगत या सामूहिक। ये भी सुनिश्चित करे कि वो कौन से मनोवैज्ञानिक के परीक्षणों को उपयोग में लेना चाहता है। तत्पश्चात विषय या प्रयोज्य के अनुसार प्रयोज्य को उसके अनुसार परीक्षण देकर फलांकन किया जा सकता है यानी स्कोरिंग। उसके बाद उससे बुद्धि लब्धि यानी कि IQ प्राप्त किया जाता है। बुद्धि लब्धि प्राप्त करने के लिए प्रायः सभी परीक्षणों में मानसिक आयु निकाली जाती है और इस मानसिक आयु में वास्तविक आयु का भाग देकर बुद्धि लब्धि प्राप्त की जाती है और इसको मल्टीप्लाई बाय 100 किया जाता है। ये सूत्र में दर्शाया गया है, बुद्धि लब्धि इक्वल टू मानसिक आयु बटे में वास्तविक आयु, और ये जो आपको मल्टीप्लाई है ये मानसिक आयु बटे वास्तविक आयु के टोटल में मल्टीप्लाई है दोनों के में। तो इस तरीके से हमारे ये यहाँ पे ख़त्म होता है। I hope आपको समझ में आया होगा। इसके दो पार्ट में अपलोड कर चुकी है, तीसरा और आखिरी पार्ट है। इसके बाद हम दूसरा चीज़ स्टार्ट करेंगे। मैं कुछ टेस्ट भी अभी जल्दी अपलोड करने वाली हूँ, तो आप हमसे जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और कुछ भी प्रॉब्लम हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और वीडियो देखने के लिए thank you.